हला बोल जिसमें हम बात करते हैं आम जनता से जुड़ी हुई समस्याओं की और पहुचाते हैं उनको शासन प्रशासन तक पेश है हमारा विशेश कारकम हला बोल तो हला बोल में आज हम बात करने वाले हैं मध्यप्रदेश के सिंगरोली की मध्यप्रदेश का सिंगरोली जिलाए समेर राख के कहर से जूज रहा है एंटीपीसी प्लांट का राखर डेम तूटने से कई गाव राक की चपेट में आ चुके हैं इलाके किया वो हवा के साथ साथ घरों में राक ने तांडव मचा रखा है दरसल महीने भर पहले एशिया के सबसे बड़े प्लांट एंटीपीसी विंध्याचल पर योजना का शाहपूर सित राखर डेम तूट गया था इसकी वज़े से निचले इलाकों समेत कई घरों में राख भर गई शापूर में बना बीवन एश डेम सबसे पुराना डेम है इसमें कई दिनों से रिसाब हो रहा था समय पर मरमत ना होने की वज़े से ये डेम तूट गया और इससे अफरात तफरी मच गई राख युक्तपानी ने कई गाउ में कोहरा मचाते हुए रिहंद बांध को भी जहरीला बना दिया है एंटिपीसी के राखर डेम लीकेज की जानकारी लोगों ने उसी समय प्रबंधन को दी थी बावजूद इसके एंटिपीसी प्रबंधन ने कोई ठोस कदम नहीं उठाया अब एंटिपीसी पूरे मामले पर परदा डालने की कोशिश में जुटा है वहीं कलेक्टर के वीएस चौधरी ने मौके का मौइना किया और एंटिपीसी को राक डेम से हुए नुकसान की भरपाई करने के लिए नुर्देशित किया अब है तक पता नहीं है दुचार चरवाहे रहे वहां से तायरो भी हांकी नहीं है रात-भर उनका पता नहीं है उनका मौरी माठी कुछ नहां मिला इच्छों हेरने जा रह listened to these to the farm by Mädels, hisseальная one— जाहे हम उन्हेंнегоया, मुडŭेजिया, किोभेज।पर दिखायों जानकारी के बाद ही हम कुछ बोल पाएंगे बात कर रहे हैं सिंगरोली की जहां पर एंटीपीसी का पावर प्लांट है प्लांट के राखर डेम की दिवार अचानक से ढह गई और इसके साथ साथ दिवार के ढहते ही प्लांट से निकलने वाली राख वहाँ फैलनी शुरू हुई जिसे चारों तरफ घबराहट और हड़कम मच गया राख ने आसपास के पांच गाउं को अपने चपेट में ले लिया है आपको बता दे कि गाउवालों में इस सित्थी को देखते हुए भगडर मची गाउवालों के मताबिक इस मलबे में उनके दरजन भर मवेशी दब गए प्लांट में काम पर लगने वाले ठेकेदारों की गाडियां मशीने भी मलबे की चपेट में आ गई अचानक आई इस विपत्ती की वज़़ से जैनगर जवारी और अमहा टोला सहित आधा दरजन ग तबाही का नजर आ रहा है और आपको बता दे कि अभी पिछले महीने ही सिंगरॉली में एसार पावर प्रोजेक्ट का रागबान भी तूटा था जिससे भारी तबाही मची थी यह दूसरा वाक्या है जब विंध रागबान जो की बीवन एश डैम है जो की सबसे पुराना डैम है वो भी तूट गया लगतार लापरवाही का आलम ये कि जो आम जनता है वो इससे परेशान हो रही है तो हला बोल में आज हम बात कर रहे हैं मध्यप्रदेश के सिंगरॉली की जहां पर NTP PC विंध्याचल का शाहपोर स्थित एश डैम तूटा और इससे निचले इला साथ यह आपको बता दें कि कोई जनखानी नहीं हुई है लेकिन पशुधन का नुकसान बहुत ज्यादा मात्रा में हुआ है इससे पहले भी एससार डैम टूटा था और इसके बाद भी प्रशासन सचेत नहीं हुआ तो हला बोल मैं आजम बात कर रहे हैं आम जनता से जोड़ी उस समस्या की जिससे लगातार जनता परेशान है एंटी पीसी विंध्याचल का शहापुर उस्तित एश डैम जिससे मलबे के नीचे कई पालतू पशू जो की दब गए लेकिन उसके बाबजूद अभी भी एंटी पीसी की तरफ से कोई कदम नहीं उठाया गया ये पूरा मामला लापर वाही का है इसे पहले भी सिंगरॉली में सार प्रावर प्रोजेक्ट का रागबान तूटा था जिससे भारी तबाही मची थी और इसके बाद एंजीटी ने सुप्रीम कोर्ट को ओन रिकॉर्ड इसको दिया था अधिवक्ता आश्विनी दुबे की शुकायत पर एक टीम सिंगरॉली भी पहुंची थी वही मामला अभी चल रहा था और इसी बीच ये दूसरा मामला आपको बता रहे हैं एंटीपी सी विंधनगर का एश डेम टूटा और अभी तक इसके लिए कोई भी पुकता इंतजाम नहीं किये गए हाला कि कलेक्टर के द्वारा नुर्देशित किया गय है तुमारे साथ विधायक रामललू वैशी जी उड़ रहे हैं वैशी जी स्वागत है आपका निउस वर्ड में असरम बात कर रहे हैं सिंग्रॉली के एंटीपी सी डेम की एश डेम जो की तूट गया है क्या लगता है ये लापरवाही का मामला और अभी तक इसमें कोई भ घरों में पहुचा है और कई पशुधन का वीस में नुक्सान हुआ है क्या कहिंगा और खेतों में भी पानी भरा, गाओं में भी घुसा, परसासान को हम सबने कहा है कि परता के साथ उनकी जो च्छती हुई है उसका मावजाद हैं, और एंटे किसी को यह अगार करें किस तरह के बात बनाने पर उनको सजा मिलनी चाहिए, यतना भी हो उनके खिलाब कार वही होन जी, यहाँ पर वैस्टी सबसे बड़ी बात यह है कि इससे पहले जब बांध की जो डैम है, वहाँ की जो दिवार है, उसकी जानकारी दी गई थी लोगों के द्वारा की वहाँ पर इस तरीके की ख्छती ग्रस्त होने की संभावना है, लेकिन उसके बात भी प्रशासन नह पर इससे बात है, तो अब उन करने की दुआ है कि हम लोग जो भी हो सकता है उनके नुक्सानी का परपाई करेंगे, जी, उसके लिए जाद परिछट चल ला है, चूकि क्या है कि माज़ेसी ते छूटे थे किसी के घर में होते ते की बात होती, अब उसका परिछट करने का सकता है कि किस ब्यक्ति की कितनी है, यह खुद भी घर पर नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या बताया जाए, कुछ ने कुछ कमी होने के बाद यूद भी हम लोग उसको नहीं काना चाहते कि पबलिक की में भी कुछ कमीया है, यहां पर वैश्ट जी आप से जाना चाहेंगी अभी जनप्रतिजी होने के नाते, क्या कुछ संभावना आपको लग रही है, कितनी जल्दी जनधन का नुकसान हुआ है, उसका आकलन हो जाएगा, और लोगों की समस्या का समधान हो पाएगा, अब तो ऐसा लगता है, एक महीने का अंदर हो जाएगा, एक महीने का समय लगेगा तब तक के लिए वेकल्पिक व्यवस्ताई क्या कुछ की जा रही है वाँ पर? पर राकित डेम बनाना चाहिए, और नहीं बना पा रहे हैं, तो पब्लिक के साथ तो ये धोका है ही बिल्कुल और यहां सबसे बड़ी बात है, जो रहंद डेम है, जहां से लोगों के लिए पानी की सप्लाई होती है, उसमें भी राकित पानी जा चुका है पीने के पानी की समस्य अत्ता का चुकी है, उसके लिए किस प्रकार की विवस्ता है, जी? यह कम्या तो है प्रकार बिल्कुल, और जब घटनाएं, दुर घटनाएं, घट जाती हैं, उसके बाद सब चेते हैं, यह सबसे बड़ी विदम बना है, हमारे साथ रमापती जैस्वाल जी जुड़ रहे हैं, रमापती जी स्वागत है आपका? जी नवश्कार सर, हम बात कर रहे हैं, आज सिंगरोली जिले, जहां पर लगातार रागबान के ढह जाने से, लोगों के लिए समस्याओं का अंबार लग गया है, क्या कुछ कहेंगे अभी किस प्रकार की व्यवस्थाएं वहाँ पर हो रही है, ताकि जो आम जनता है, उनको किसी प्रकार से राहत मिल सके? बिल्कुल बात आप सही कहा रहा है, इससे पहले भी रमापती जी ये पहली घटना नहीं है, सार कंपनी का जो बांध है वो भी टूटा था, एंजीटी ने सुप्रीम कोर्ट को ओन रिकॉर्ड इसकी जानकारी दी थी, इसके बावजूद अब ये दूसरी घटना घट चु जन हानी का कोई चिंता नहीं होता, ये तो केवल प्रोडक्शन और प्राइस प्राप्त करने के चक्कर में यहां का जो अस्थानी हमारे सिंगरोली का वासी है, उसके हितों की चिंता जराती भी करने का ये लोग सोचते ही नहीं, अब ये आईस जाई का जो राख़ड है, हम कुछ जानकारी आपको मिल पाई है, कब तक इन समस्याओं का समाधान हो पाएगा, हाला कि ललू राम जी हमारे सा जुड़े हुएं, जुनका कहना है, कि एक महीने का समय लगेगा, जो की बहुत ज्यादा है, एकदम मानने विधायक जी हमारे छेदर के लोपरी विधायक है और हमारे नेता है, उनकी बात के मैं भी सहमत हूँ, जैसा उनका प्रसासन के साथ बात्चीत हुआ होगा, उस अनुसार वो एक महीने का समय बता रहे हैं, मैं भी समझ सकता हूँ कि एक महीने लगेंगे परम तो ये समय बहुत ज्यादा है, इतने के भीतर यहां सिंडरोली क का निवासी हमारा, बिल्डा का अनुभाब करेगा, प्रसासन को इसे और जल्दी चीत करना तहिए, बिल्कुत तो लगा तार लापरवाही पर लापरवाही देखने को मिल रही है, लेकिन समय की सीमा बहुत ज्यादा दी जारी इसे, कहीं न कहीं आम जनता परेशान है, ले लेकि एंटी पीशे के चार एस डाइक हैं, यहां सिंगरोली में अलाग अलाग अस्थानों पर चार या पाच एस डाइक हैं, उन एस डाइकों की कैपिसिटी भी परयापता है, लेकिन यह लगातार इसी एस डाइक को फुल्फिल कर रहे थे, यह भयंकर उदासिंता अथ व अब लापरवाही का यह आलम है कि अब एक महीने के समय सीमा के बाद भी कुछ कहा नहीं जा सकता कि किस प्रकार से लोगों की समस्या का समाधान होगा, बहुत शुक्रिया रमापते जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और विधायक साहब, वैशे जी आपका भी हमारे साथ तो हम आपको बता दे कि आज हला बोल में हम बात कर रहे हैं उस प्रोजेक्ट की राख बांध जो की जुड़ा हुआ है एंटी पीसी से लेकिन एंटी पीसी के तमाम जो अधिकारी हैं वो कहीं न कहीं उदासीन बने रहे, लापरवाही से तबाही का आलम देख सकते हैं टी पानी की समस्या बन चुकी है लेकिन अभी कलेक्टर द्वारा निर्देश की दिया गया है कि जल से जल इसका समाधान किया जाएगा लेकिन विधायक साहब से साथी जिलावपाद ग्यक्ष साहब से जो जानकारी हमें मिल पा रही है उसमें एक महीने का समय लग पाएगा ज लेकिन अभी तक शासन प्रशासन और साथी एंटीपीसी के द्वारा कोई भी थोस कदम नहीं उठाया गया है इस्तिती जो है काबू में है लेकिन कहीं न कहीं विडंबना ये है कि लापरवाही के चलते पाच गाउं इसके चपेट में आ चुके हैं रिहंद डैम का पानी जहरीला हो चुका है। सिंग रॉली में सार पावर प्रोजेट का रागबान तूटा था जिसमें भारी तबाही मची थी उसके बाद साथ अक्टूबर का वो दिन जबकी एक बार फिर डीवनेश डैम जो की सबसे पुराना डैम माना जाता है एंटीपीसी का ये डैम और निचले इलाकों समेत कई मकानों में राक युक्त मलमा वहाँ पर जागुसा जिससे भारी मात्रा में पशुधन का नुकसान हुआ है और सिंग रॉली समवारे समवादाता नवीन मिश्रा जुर चुके नवीन जिस प्रकार से तस्वीरे हम देख पा रहे हैं भारी तबाही का ये आलम है लेकिन सबस जद उसके ना ही टी पीशि ना ही प्रशासन जागा जी नवीन आप तक आवाज पहुच पा रहे हैं ये टी पीशिम में लगातार स्थानी लोग सिकायत कर रहे हैं इसकी जानकरी आडिकारी ने इसको संजीरिगी से नहीं लिया सब्सक्राइब कर दो से तीन दीरों के वीतरी जो पारी सुई उसमें डेम टूट गया तूटने की बज़ए से तक्रीबन सौ हेक्टेर में यह लाक चारो तरफ पुले लगई जिससे कई जेसरों वहां के जो रिहन देरे में जिससे एंटी पीसी पुद पानी ले रहा है साथ में नगर निकम प्रसासां को पूरे नगर निकम चेत्र में एंटी रिहन देरे में से पानी की सफ़ाई की जाती है वह भी गंगा हो चुका है जी अब हलाकि पूरे मामलों को लेकर सिहरोली के लेक्टर संजीदा दीखिया और वो चेत्र का ब्रमन भी किये हैं और एंटी प जा रही है उसको आप रोकिया और एंटी पीसी की जो चाती हुई है उस लापरवाही की वज़े से उसकी चाती पूरती को पूरा करेंजी बेकुल नवीन जिस पर का कि तस्वीरे हम देख रहे हैं राख युक्ते मलबा जो है आसपास के पाज गाउं तक पहुँच चुका जो है इसकी भरपाई हो पाएगी लोगों तक बात हुए उनका सब तोर पर कहना है कि नुकसान ज्यादा हुआ नहीं है लेकिन इस्तितिया है यहां लवक करोरो का रूपसान हुए है किसानों की फसल नस्ट हुई है जो रिहंड ज़ी जीत है उनकी मोत हुई है पुल मेरा क देखा जाए तो एंटीपीची की साथ तवर पर लापरवाई है जहां पर कहीं जन प्रतिनी दी हैं वह भी कहीं चुके हैं कि एंटीपीची को पर क्रिमिनल केस दर्ज होना चाहिए लेकिन ऐसा लग रहा है कि पूरे मामले में भी परदा डालने की कोशिज एंटीपीची कर अभी तक कलेक्टर साहब द्वारा एंटीपीची की खिलाफ क्या कुछ एक्शन लिया गया है और इसके पूरे मामले में एंटीपीची के द्वारा क्या कुछ सफाई दी गई है क्योंकि एक बड़ा नुकसान यहां पर पूरे आसपास सिंग्रॉली में देखा जा रहा है कि अभी काफी समय लगेगा इसमें जी विख कुल नवीन हमारी बात अभी विधायक सहब से हुई साथी सभापती जी से भी हमारी बात हुई उनका कहना ही कि एक महीने का समय लगेगा उस बीच आपकी जानकारी में क्या कुछ है किस प्रकार से वेकल्पिक व्यवस्ता सब्सक्राइब करने के लिए पूरा मामला जो है सिंग रॉली का है और सिंग रॉली कि तस्वीरें इस वक्त आप देख पा रहे हैं जहां पर एंटी पीसी की तरफ से जो राख बांध बनाया गया था काफी पुराना ये बांध है वो ढ़े गया पानी और बारिश की वज़े से लेकिन सबसे बड़ी विडम बना ये कि आखिर क्यू नहीं पहले से प्रुशासन जाकता है पहले से क्यू नहीं ये कंपनी जाकती है जब नुकसान हो जाता है उसके बाद ये अंदाजा लगाया जाता है कि आखिर नुकसान कितने का हुआ उसके बाद ये कहा जाता है कि छतिपूर्ती की जाएगी लेकिन जो मवेशी जिनकी जान गई है जो जन्धन का चुके हैं इस राख युक्त पानी को पीने के लिए मजबूर है और इस पूरे प्लांट के नुकसान की भरपाई का अभी भी कोई अंदाजा नहीं है एक महीने का समय दिया जा रहा है लेकिन सबसे बड़ी बात कि इसे एक महीने में लोगों की समस्या का समाधान किस प्रकार से होगा क्योंकि रहंद डेम का जो पानी है वो जहरीला हो चुका है हला बोल मैं आज के लिए फिलहार इतना ही आप बने रहें न्यूज वर्ल्ड के साथ कर दो कर दो तो